हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल पर दोस्तों अब ये भी कि जो सबसे बड़ी खबर आ रही है जहाँ पर कोरोना वारस को लेकर बड़ी खबर अमेरका से जहाँ पर ऑक्सीजन की आपूरती के लिए भारत की मदद करेगा अमेरका ज पाकिस्तान की सेना जी हाँ दोस्तों बताएंगे खुद पाकिस्तानी की तरफ से ये बात कही गई है दोस्तों साथी अगली खबर में आपको बताएंगे जहाँ पर कोरोना के वीच चाइना से बड़ी खबर चीनी राष्ट्रपती शी जिन पिंग ने प्रधान मंत्री कर बड़ी बात कह दी है दोस्तों बताएंगे बड़ी मदद का हाथ बढ़ाने की कोशिस की जा रही है और चीनी वाइरस को छुपाने की कोशिस की जा रही है भारत की मदद को लेकर बताएंगे पूरी खबर क्या है दोस्तों साथी आपको बताएंगे जहाँ पर अमेरिकी कि सरकार जिहां दोस्तों क्या है पूरी खबर चलेंगे एक एक बड़ी खबर की तरफ दोस्तों लेकिन उससे पहले अगर आप भी मानते हैं कि मोदी जी है तो हमारा देश संकट से उबर सकता है दोस्तों और हर चीज मुम्किन है और बंगाल में भाजबा की सरकार बनेगी त सबसे बड़ी खबर की तरफ जहां आपको बताते हैं दोस्तों बड़ी दुखत खबर है आज तक के वरिष्ट एंकर रोहित सरदना का कल निदन हो गया है दोस्तों जिसके बाद खामोस हो गया है उनका दंगल का उस्ताद जी हां दोस्त अकर आप भी उनके देहांत से दु पुड़ी बड़ी खबर जांग ऑक्सीजन की आप उर्ती के लिए भारत की मदद करेगा अमेरिका जिहां दोस्तों भेजेगा एकपर्स टीम को इंडिया में बता दें अमेरिका के रास्ट्र बती जो वाडन का प्रशासन भारत में लोगों की जान बचाने के लिए ऑक्सीज अधिकारी ने बड़ी बात कह दी है दोस्तों भारत में शुकरवार को कोरोना वाइरस के 3,88,452 नए मामले सामने आए जो अब तक एक दिन में आए सरवाधिक मामले हैं जिहां दोस्तों अमेरिका ने बयान तब दिया जब एक दिन पहले जो वाडन प्रशासन ने एक सेन विमान से मेडिकल एक्विपमेंट्स और जीवन रक्षक ऑक्सीजन गैस भारत भेजी भारती अधिकारियों से हुई बात चीत के बाद कोनी दिन सुदकी ने कहा है कि अस्पताल पर भारी दवाव है ऐसे में इलाज के लिए ऑक्सीजन और दवायों की तुरंत जरूरत है उन्होंने कहा कि अब तक की सबसे बड़ी चुनोती दिखाई देती है USAID भारत में एक्सपर्ट की एक टीम भेजने पर भी काम कर रही है जी हाँ दोस्तों जेरेमी कोनिंडिक ने कहा है कि भारत ने पिछले साल अमेरिका की मदद की ती यानि हमारी मदद की थी हमारे लिए महामारी से सबसे बुरे दिनों के दोरान अमेरिका को मेडिकल एक्विपमेंट्स भेजे थे हम उसी तरह की मदद करने की कोशिस कर रहे हैं और भारत हमेशा से अमेरिका का सच्चा मित्र रहा है ऐसे में भारत की मदद करना हमारा धर्मी नहीं वलकि एक निस्ठा और कर्म भी है जिहां दोस्तो इस प्रकार की बड़ापन वाली बाते अमेरिका की तरफ से भारत को लेकर की गई है दोस्तो और भारत की पूरी मदद का आस्वासन दिया गया है अमेरिका की तरफ से ऐसे मगर आप भी मानते हैं कि मोदी जी ने पिछले साल जिस प्रकार से बिना किसी आपके अमेरिका की मदद किती दोस्तों आज वो मदद भारत के लिए रिटर्न के रूप में एक वरदान साभीत हो रहा तो कमेंट सेक्शन में आप भी थेंक यू अमेरिका थेंक यू जो बाइडन जरूर लिख दीजेगा दोस्तों चलते हैं तीसरी सबसे बड़ी खबर की तरब जहां फजलूर रह्मान ने खुद कह दिया है कि 24 घंटे भी जंग नहीं लड़ पाएगी पाकिस्तानी सेना जिहां दोस्तों बड़ी खबर आ रही है ये भी पाकिस्तान से पाकिस्तान की जेना को लेकर एक बयान को लेकर विवा चिड़ गया है दोस्ति इमरान खान भी जंग नहीं लड़ पाएगी जी हां दोस्तों मौलाना फजलूर रह्मान पाकिस्तान सरकार की खिलाफ लंबे समय से प्रदर्शन कर रहे हैं और इमरान खान की स्तीफे की मांग कर रहे हैं दोस्ता उन्होंने सेना को लेकर भी तीखी टिपनी कर दिया इमरान खान की सरक का अपमान बताया है तो आप देख सकते हैं दोस्तों किस प्रकार से खुद पाकिस्तानी फजलूर रह्मान ने पाकिस्तानी सेनाओं की पोल खोल कर रख दी है दोस्तों और कहा है कि अगर किसी भी देश से जंग हुई तो 24 घंटे तक टिक नहीं पाएगी पाकिस्तानी सेना ऐसे मगर आप भी मानते हैं कि फजलूर रह्मान ने बिल्कुल सची बात कहिए दोस्तों देख कमेंट सेक्चेन में हम उनकी बात का समर्थन करते हैं जरूर लिखेगा दोस्तों वही भारी मातरा में चलत अगली बड़ी ख़बर की तरफ जहां पर कोरोना वैक्सिन जूड पहुंचाने के बजाए उसको मेडिकल सप्लाई में अडंगे डाल रही है चाइना जिसने एक बार फिर घड़ी आली हम दर्दी जाहिर की है दोस्तों चीन के रास्त्रबती शी जिन पिंग ने प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी जी को पत्र लिखकर भारत में कोरोना से हो र व्यक्त करते हैं इस संकट के दोर में वे भारत और उसकी जनता के साथ साहनु भूती व्यक्त करते हैं जी हां दोस्तों साथी आपको बता दे भारत के साथ चीन का सहयोग बढ़ाते हुए शी जिन पिंग ने कहा है कि चीनी पक्षी कोरोना महामारी से लड़ने में भारतिय पक्ष के साथ सहयोग को मजबूत करने और इस संबंद में सहयता प्रदान करने के लिए तयार है और मुझे विश्वास है कि भारत सरकार के निस्तित में भारती लोग निस्तित रूप से महामारी पर विजय प्राप्त अवश्य करेंगे तो देखा आपने दोस्तों किस प्रक दोस्तों देखते हैं कितने बारती चाहते हैं कि इस समय में भारत की जनता ही एक भारत के लिए जड़ी बूटी के समान है दोस्तों दोस्तों कहना बिल्कुल मत भूलेगा चलते हैं लिए बड़ी खबर की और जहां पर अमेरिकी राष्टरपती जोवाड़ा ने कहा है कि हिंद प्रशांद छेतर में मजबूत सेन मौजूदगी बनाए रखेंगे जिहां दोस्ता अमेरिकी संसत के सयुक्त सत्र को संबोधित करते हुए राष्टरपती जोवाड़ा ने कहा है कि उन्होंने चीनी राष्टरपत की शपत लेने के सौ दिनों बाद जो वाइडर ने कहा कि अमेर काब आगे बढ़ रहा है आपकी क्या रहा होगी बताएगा जरूर दोस्तों चल देखली खबर की तरफ जहां अब पाकिस्तान ने भारत को कोरुणा से लड़ने के लिए राहत सामगरी देने की पेशकस दोर आ रही है पाकिस्तान से जहां पर कहा जाता है दोस्तों कि बहती गंगा में हाथ धोना हर किसी को सुहाता है इसी प्रकार की खबर आ रही है पाकिस्तान से जहां पाकिस्तान अब भारत की मदद करने की बात कर रहा है दोस्तों भारत को राहत सामगरी देने की बात कर रहा है क् पाकिस्तान जानता है कि भारत कभी पाकिस्तान की मदद लेही नहीं सकता लेकिन पाकिस्तान इस समय में बहती गंगा की तरह हाथ दोने की कोशिश कर रहा है दोस्तों जिससे की अन्य देशों को लगे कि पाकिस्तान भारत की मदद करना चाहता है आपको बता दे दरसल खबर ह कि पाकिस्तान ने कुरोना वारत संक्रमन के संकट से जूज रहे भारत को राहत सामगरी देने की अपनी पेशकस दोहराते हुए कहा है कि दोनों देश महामारी से पैदा हुई चुनोतियों का सामना करने में भविश में आपसी सहियों के तरीके तला सकती है पाकिस्तानी विदेश मंतराले के प्रवक्ता जाहिद हफीज चौधरी ने कहा है कि पाकिस्तान भारत को तुरंत वेंटिलेटर डिजिटल एक्सरे मशीन पीपी किट और संबंधित सामगरी भेजने को तैयार है उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और भारत के संबंधित अधिखारी महामारी से पैदा हुए चुनोतियों का कि थेंक क्योंकि भारत की लिए क्योंक भारत की करने की बात की दोस्तों तो भारती मोहमध्ण ने ये बात कई रिष्टे चाहते हैं और हम इस पर काम भी कर रहे हैं उन्होंने भारत के पड़ोसी पाकिस्तान पर कोई विशेस बात नहीं की जो बताता है कि साओधी क्राउन प्रिंस भारत के साथ खड़े हैं जिहां दोस्त ऐसे मैं आप भी थेंक्यू साओधी अरब जिहां दोस्त जरू की रिपोर्ट में ये बड़ा दावा किया गया है दोस्तों देश की सबसे बड़े बैंक भारतिये स्टेट बैंक की रिसर्च इकाई यानि एस बियाई रिसर्च ने अपनी एक रिपोर्ट में दावा किया है कि कोरोना की दूसरी लहर में जिस तेजी से संक्रमन फैल रहा ह कुछ दिनों में हम इस लहर के पीक पर होंगे जी हाँ दोस्तों आपको बता दे कि SBI डिसर्च ने अपनी नई रिपोर्ट में दावा किया है कि मई के मध्य तक यानी 15 मई तक भारत कोरोना की दूसरी लहर के पीक पर होगा तब देश में कुरोना संक्रमन के करीब 36 लाख मरीज होंगे हलागी रिपोर्ट में इसके अर्थ बेबस्ता पर पढ़ने वाले असर को भी बताया गया है दोस्तों ऐसे में ये बड़ी खबर है और आप लोगों से हाथ जोरकर हमारी टीम की तरब से हाथ जोरकर विनमर निवेधन है दोस्तों किरप्या करके अपने हेल्थ की खयाल जरूर रखेगा और बेवज़े बाहर मत निकलिएगा दोस्तों गली खबर की बात करें दोस्तों फाइजर और बायोंटेक ने बच्चों के लिए टीके को मंजूरी की मांग की है जी हाँ दोस्तों फाइजर और बायोंटेक ने यूरोपिया संग के दवा नियाम को से 12 से 15 साल की उम्र के बच्चों के लिए कमपनियों के कोरोना वायरस टिके को मंजूरी देने का अनुरोध किया है दोस्तों क्या इस मंजूरी को पास कर देना चाहिए क्या कहते हैं आप लोग बताएगा जरूर अगली खबर की बात करें तो जिस वेरियंट ने मचा रखी है भारत में तबाही वेरियंट फ्रांस तक पहुँच गया है दोस्तों जिसका पहला मामला दर्ज कर लिया गया है कोरोना के इस वेरियंट का साथि अंदिम ख़वर की बात करें तो दिल्ली से बड़ी ख़ब ज़ा सी म अरविन्द केजरिवाल की पतनी सुनी था जिसके बाद यह पूछती हुई थी कि वो संक्रमित है रिपोर्ट आने के बाद से उन्होंने खुद को होम आईसोलेट कर लिया था साथी केजरिवाल ने भी खुद को कारंटाइन कर लिया था दोस्तो लेकिन उनकी रिपोर्ट नेगिटिव आई है और उनकी बीवी की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है दोस्तों जिसके बाद उनको मैक्स साकेत में भरती करवाया गया है दोस्तों ऐसे में आपकी क्या रहाए होगी इस कोरोना वाइरस के इस स्ट्रेंड को लेकर और आप लोगों से क्या विनती निवेदन करना चाहेंगे द आपको हमारी ख़बरे कैसी लेगी दोस्तों आशा करता हूं बहुत अच्छी लगी होगी अगर तनी की भी अच्छी लेगी तो इस वीडियो को हमेशा की तरह अपने भाई बंदू में वस्ताफ फेस्बुक ट्विटर के जरिये पूरे भारत में शिप हुआ है